इरान हो, साउदी अरब हो, UAE हो, या फिर जोडन, तमाम देशों के साथ, भारत के रिष्टे, आज एक नई उचाई को छू रहे हैं। दूधराज गारिस्तान हो, या फिलिस्तान, साउदी अरब हो, या UAE मालमिव हो, या पहरीन, इल्ठते सोने, भारत को अपना सरवोच चन्नागरी सम्मान दिया है। भारत की संसुते के साथ, अपने रिष्टे को और प्रगाड कर रेगी कोछ दिश्टी है। इसी का परणाम है, इस साउदी अरबने, भारत से जाने वाले, हज्यात्रियों को, कोटा में अप्रत्याती रुप से बढ़ बढ़ावा किया। मैंने मांग की थी, कि भारत में, मुसल्मान समाज में मध्यमवर्ग बढ़ रहा है। वे हज्यात्रा करना चाहते हैं। और मैंने कहा, मुझे दो लाग का कोटा कर दीजिए। उन्होंने कर दिया भावाईयों। पिछले पांच वर्षों में, मुस्लिम देशों ने, जिस प्रकार और जिद्री संध्याम है, भारतियक कैदियों को छोड़ा है, वो अबुद्पुर्वा है। साउदी अरब हो, कुवेद हो, कतर हो, या पहरी इन सब्दे सोने। भारत के जीतने कैदियों को छोड़ा है, उतने पहले कभी नहीं छोड़े गए। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। इसकी बज़े है, भारतियक संक्रवी सप्यता के प्रती, उनका सम्मान। आपने देखा होगा, कि मैं खुद जम इन देशों में जाता हूँ, उनके रास्प्रमुकों की सामती के साथ, वहाँ बसे भारतियों के पास भी जाता है। वो भी बताते हैं, इन वर्षों में, उनके देशों में भारत का मान कितना ज्यादा बड़ा है। बातियों, बंगला देश के साथ, हमारे समंदों में, जितनी प्रगारता आ जाई है, वो बर्षों बाद हुई है। बंगला देश के साथ मिलकर, भारत, पटवारे के समय से चली आ रही, समस्याओं को सुल जा रहा है। जमीन को लेकर विवाद हो, कनेक्टिविटी हो, रेलिवे का काम हो, नए जलमार्ग हो, प्रॉट्वेंड का विस्तार हो, बंगला देश के साथ, हम कंदे से कंदा बिलाकर आज चल रहे हैं। ये सारी बाते कॉंग्रेस और उसके साथ्यों को पच्च नहीं रही है। वो यही सोचते हैं कि मोदी को मुस्लिम देशों का समर्थन मिलेगा। और जो मिल रहा है, अगर यही चलता रहा, तो भारत में उनके जो कारणामे हैं, उनकी जो पाते हैं, उनकी अप्वाएं हैं, उनके जो जूब हैं, मुस्लिमों को डराने के उनके जो कारणामे हैं। उनको लग रहा हैं कि दुनिया का मुसल्मान अगर मोदी को इतना प्यार करेगा, तो भारत के मुसल्मानों को डराने का काम कैसे करेंगे, यही इनकी जिन्ता है। और इसलिए समय समय पर यह दल नई नई साजी से लेकर क्याते हैं। इस समय भी इनकी साजी सो का नया दोर चुदूबा है। उपर दे लोग समाच चुनाओ के नतीजों ने तीन तलाज़ पर मुसलिम पहुन बेचियों और उनके पिता भाईयों के सबर्फन ने इनकी देंजिल और बढ़ा दी पे। और इसे मैं कहूँगा टैप रिकॉर्ड की मत सुनेओ। उनके टैप रिकॉर्ड की मत सुनो। हमारे टैप रिकॉर्ड को देखो। साथियों आप आस्वस्त रहिए। मैं सभी देश्वाच्यों को कहना चाहता। आप आस्वस्त रहिए। इन लोगों की साजिसों के बावजोर। आपका ये सेवत। देश के लिए। देश की एकता के लिए। शांती ओर्थथावना के लिए। मुझसे जो भी बन तकेगा। मैं कभी पीछे नहीं हटूँगा। कर दो